हेलो एवरीवन, जय Hind, welcome to your YouTube channel The Concept. चलिए आज बात करते हैं आगे होने वाले कर्नाटका इलेक्शंस के बारे में। इस वीडियो लेक्चर में हम कवर करेंगे कि कर्नाटक में कौन-कौन सी बड़ी पार्टीज हैं जिनके बीच फाइट होने वाली हैं, कितनी वहां पे सीटें हैं, कितने वहां पे वोटर्स हैं और प्रीवियस हिस्ट्री में कौन सी पार्टी बड़ी रही है और कौन से बड़े नेता वहां पे लीड करते हैं। चलिए जानते हैं होने वाले कर्नाटका के विधानसभा के इलेक्शंस के बारे में। जैसे कि हम सब जानते हैं 2023 में Karnataka Vidhansabha के इलेक्शंस होंगे, तो उसी के संबंध में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने शेड्यूल जारी कर दिया है कि Karnataka Vidhansabha के इलेक्शंस कब होंगे और रिजल्ट कब निकलेंगे। इस साल 15वीं विधानसभा के इलेक्शंस कर्नाटक में देखे जाएंगे। पिछले साल की जो, पिछली बार की जो सरकार थी वो फोर्टीन्थ विधानसभा के थी और अब बनेगी आपकी 15वीं विधानसभा की सरकार। विधानसभा के इलेक्शन कर्नाटक में एक सिंगल फेज में होंगे। इलेक्शंस की डेट अनाउंस की गई है 10 मई 2023। 10 मई 2023 को कर्नाटक के लोग अपने मत का उपयोग करेंगे और वोटिंग करेंगे जिस भी पार्टी को वो सपोर्ट करते हैं। 13 मई 2023 को इस वोटिंग के और इलेक्शंस के रिजल्ट आएंगे और 13 मई को सरकार बनेगी। कर्नाटक एकमात्र ऐसी सदर्न इंडिया की स्टेट है जहां पे बीजेपी एक सिंगल पार्टी के तौर पे रूल कर रही है 2018 के इलेक्शन के बाद। स्टेट में कुल 5 करोड़ 24 लाख वोटर्स हैं। ये सारे वोटर्स अपने सही तरीके से वोट का उपयोग करेंगे। टोटल विधानसभा की सीटें कर्नाटक में 224 हैं। किसी भी पार्टी को अकेले या कोएलिशन में सरकार बनाने के लिए 113 या प्लस सीटें चाहिए। जिस भी पार्टी की 113 या इससे ज्यादा की सीटें आती हैं, चाहे वो सिंगल पार्टी है या किसी के साथ गठबंधन करती है, वो पार्टी वहां पे सरकार बनाएगी और ये सब हम देखेंगे मई महीने में। इतिहास पे नजर डालें तो 2008 के इलेक्शंस के रिजल्ट क्या बयान करते हैं। बीजेपी को 110 सीटें मिली थी, कांग्रेस को 80 सीटें, वहीं जनता दल सेकुलर को 28 सीटें, अदर्स को 6 सीटें। वहीं 2013 के इलेक्शंस में कांग्रेस एक बड़ी पार्टी के तौर पे उभर के आई 122 सीटों के साथ, बीजेपी को 40 सीटें मिली, वहीं जनता दल सेकुलर को भी 40 सीटें, अदर्स को 22 सीटें मिली। लास्ट 14वीं विधानसभा के इलेक्शंस के रिजल्ट बयां करते हैं, बीजेपी को 104 सीटें मिली, कांग्रेस को 80 सीटें मिली, जनता दल सेकुलर को 37 सीट्स, बाकी अदर्स को 3 सीटें।
क्या इंपॉर्टेंस है विधानसभा इलेक्शंस की? तो जैसे कि हम सब जानते हैं, 18वीं लोकसभा के इलेक्शन 2024 में देखे जाएंगे। तो जो भी विधानसभा के इलेक्शंस के रिजल्ट होंगे वो इन इलेक्शंस पर काफ़ी इम्पैक्ट करेंगे। तो जैसे कि आने वाली विधानसभा हैं जहां पे इलेक्शंस होने वाले हैं और ये आपके बड़े राज्य हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश विधानसभा के इलेक्शंस होंगे, राजस्थान में भी विधानसभा के इलेक्शन देखे जाएंगे, वहीं छत्तीसगढ़ में भी विधानसभा के इलेक्शंस होंगे। कर्नाटका के इलेक्शंस क्यों इंपॉर्टेंट है? जैसे कि हम जानते हैं लास्ट मंथ ही कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी को लोकसभा से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो डिस्क्वालीफाई के बाद ये पहले इलेक्शंस है जहां पे राहुल गांधी लीड नहीं करेंगे एक लोकसभा के मेंबर के तौर पे। चलिए जानते हैं कर्नाटक के विधानसभा इलेक्शंस में किन किन बड़ी पार्टीज के बीच में एक मेजर फाइट देखी जा सकती है। तो यहाँ पे तीन बड़ी पार्टीज हैं जिनके बीच काफी कड़ा संघर्ष होगा। पहली है आपकी भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, दूसरी है आपकी जनता दल सेकुलर पार्टी, तीसरी है कांग्रेस पार्टी। इन तीन पार्टीज के बीच में काफी तगड़ी फाइट देखी जा सकती है 2023 के विधानसभा कर्नाटक के इलेक्शन में। इसके अलावा बड़ी पार्टीज हैं जैसे आप, बीएसपी, बहुजन समाजन पार्टी, केआरपीपी, बाकी और भी दूसरी छोटी मोटी पार्टीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। सीएम कैंडिडेट्स के बारे में नजर डालें तो किस पार्टी ने अपने कैंडिडेट्स नॉमिनेट किए हैं सीएम के लिए? बीजेपी ने बसवराज बोम्मई को बीजेपी का सीएम कैंडिडेट बनाया है। वहीं जनता दल सेकुलर की तरफ से सीएम कैंडिडेट है एच डी कुमारस्वामी। कांग्रेस ने अभी तक अपना पार्टी से कोई भी कैंडिडेट सीएम के लिए अनाउंस नहीं किया है, बट दो मेंबर है जिनको फेवरेट माना जा रहा है। एक हैं आपके डी के शिवा कुमार, दूसरे हैं फॉर्मर सीएम सिद्धरमैया। इन बड़े नेताओं के बीच काफी टक्कर है सीएम बनने के लिए। चलिए जानते हैं किस तरह के मैनिफेस्टो में कौन-कौन से पार्टीज ने किस तरह के प्रॉमिस किए हैं। तो पहले बात करते हैं बीजेपी के बारे में। बीजेपी ने पहला पॉइंट ये रखा है, फसल के ऊपर लोन लिए हुए किसानों को एक लाख तक माफ कर दिया जाएगा। जिन किसानों ने एक लाख तक फसल के ऊपर लोन लिए हैं उनको माफ कर दिया जाएगा। दूसरा है, औरतों के द्वारा चलाए गए self helping groups, SHG groups, उन पे उनको दो लाख तक लोन दिया जाएगा और ये इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम रहेगा, एक परसेंट का। वहीं बीजेपी ने अपनी तरफ से ये भी इंश्योर किया है कि टेम्पल से जो भी रेवेन्यू आएगा उस रेवेन्यू को सिर्फ टेम्पल्स के ऊपर ही खर्च किया जाएगा या फिर उससे संबंधित रिलीजियस एक्टिविटीज में। वहीं बीजेपी ने एक और टारगेट रखा है, 2032 तक कर्नाटक को वन यूएस डॉलर ट्रिलियन की इकॉनमी बनाने का।
बात करते हैं कांग्रेस के प्रोमिसेस की, तो कांग्रेस ने कौन-कौन से प्रॉमिस किए हैं। कांग्रेस ने ये प्रॉमिस किया है कि जो भी अनएम्प्लॉयड ग्रेजुएट, ग्रेजुएट पर्सन्स हैं उन्हें दो साल तक हर मंथ तीन हजार रुपये का भत्ता दिया जाएगा। वहीं दूसरा प्रॉमिस है कांग्रेस की तरफ से, हर महीने 200 यूनिट फ्री बिजली दी जाएगी कर्नाटका की जनता को। तीसरा मेन प्रॉमिस है कांग्रेस की तरफ से, हर एक परिवार से जो महिला हेड होगी उसे हर महीने दो हजार रुपये का अलाउंस दिया जाएगा। बात करते हैं जनता दल सेकुलर के प्रोमिसेस के बारे में, तो पहला प्रॉमिस है कि हर साल पांच एलपीजी सिलेंडर्स फ्री दिए जाएंगे हर परिवार को। दूसरा है, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें छह महीने तक छह हजार रुपये का अलाउंस दिया जाएगा। किसानों को पर एकड़ के हिसाब से दस हजार रुपये की सब्सिडी दी जाएगी। जो फार्म लेबर्स हैं उन्हें दो हजार रुपये पर मंथ का अलाउंस दिया जाएगा। वहीं जो भी लड़कियां गवर्नमेंट कॉलेज में स्टडी कर रही हैं उनको साढ़े छः लाख के करीब बाईसाइकिल्स और इलेक्ट्रिक व्हीकल मोपेड्स साठ हजार लड़कियों को दी जाएंगी। ये स्कीम उन्हीं लड़कियों के लिए अवेलेबल हैं जो गवर्नमेंट कॉलेज में स्टडी कर रहे हैं। आपके प्रोमिसेस के बारे में बात करें तो आपका पहला प्रॉमिस है कि वहां पे एक अच्छे स्कूल बनाए जाएंगे, गवर्नमेंट स्कूल, और हर एक कर्नाटक के वासी को फ्री हेल्थ केयर सर्विसेज दी जाएगी। दूसरा प्रॉमिस है आपकी तरफ से महिलाओं को फ्री सिटी बस राइड, महिलाओं को फ्री बस सर्विस अवेलेबल होगी कर्नाटका के शहरों में। वहीं जो भी महिलाएं बिलो पॉवर्टी लाइन यानी कि बीपीएल कैटेगरी में आती हैं और उनकी एज 18 साल से ऊपर है, उन्हें हर महीने एक हजार रुपये का अलाउंस दिया जाएगा। चौथा प्रॉमिस किया गया है आप गवर्नमेंट के कैंडिडेट के द्वारा, कर्नाटक में राशन और गवर्नमेंट सर्विसेज को हर एक घर के दीवार तक पहुंचाया जाएगा। लोगों तक, लोगों के घर के डोर स्टेप तक हर राशन और गवर्नमेंट सर्विस को प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस तरह से अलग-अलग पार्टीज के मैनिफेस्टो में प्रॉमिस हैं कर्नाटक की जनता से। 10 मई को वोट डाला जाएगा कर्नाटक की जनता के द्वारा पंद्रहवीं विधानसभा इलेक्शन के लिए। 13 मई को इसके रिजल्ट आएंगे और इन रिजल्ट्स के काफ़ी इम्पैक्ट पड़ेंगे बाकी होने वाले विधानसभा के इलेक्शंस और 2024 में होने वाले लोकसभा के इलेक्शंस के ऊपर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आपके अपने चैनल TheConcept को सब्सक्राइब करें। Thank you everyone, जय हिंद।